गुड इवनिंग फ्रेंज माइनम इज राज और वाचिंग यूर फेवरेट चैनल राज टेक्निकल अनासर साज कर डिट है उननीस फाब दोजा तेईस आज हम लोग जिन स्टॉक्स के उपर मंतली प्रिवीव करेंगे एर टेल जहांपे मेरे सारे सब्स्क्राइबर मुवमेंट नहीं हुआ है जो मैंने बीच में भी बताया था कोई भी स्टॉक आप ले लो जहांपे स्प्लिट होता है वहांपे थोड़ी देर के लिए मुवमेंट थोड़ा स्लो हो जाता है फिर बात करेंगे अमर राजा बैटरी अगेन आप लोग मेरे वीडियो देख र करता है साथ मैं कोई भी कमणी को पर वीडियो बनवाना चाहते है तो जल्दी से में रेकमेंट बॉक्स पर बताये ताकि मस पर जल से जल रिसर्च करके वीडियो बना सको हो बट वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया ह कि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे बड़ उसके लिए बेल लोटिफिकेशन आउन करना बिलकुल मत भूलिए मेरे चैनल की यूइस पी यह है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टन्स बताने की कोशिस करता ह है कि मैं आप हर महीने आप लोगों के लिए मंथली प्रिव्यू भी अपडेट कराता हूँ बात करेंगे एटल कमनी क्या करती है कौन सी काटेगरी में आती है यह सारा इंफोर्मिशन जानने के लिए आप यह उपर दिया वे लिंक पे जरूर देखे एटल लाश्ट टैम व एट फिफ्टी तक का लेवल गया है वापस आया यह अभी अगर बात करेंगे उनीस फैप दो साथीस अभी भी 200 यह में के उपर है 776.80 की क्लोजिंग है साथ सो का पहला सपोर्ट साथ साथ सो का दुष्टा सपोर्ट आठ सो अभी इसका बन गया है इंपोर्टन सपोर्ट रिजिस्टंस वन 850 रिजिस्टंस तू 900 रिजिस्टंस त्री हैस अगर आप इसका देखेंगे 795.85 है और इसका इसमेने का चो लोश्ट है 751.65 है 750 बहुत इंपोर्टनेंट लेवल है यह चीज़ याद रखिए से एक बार में मारा बुजू बियरिश मारा बुजू कैंड आप देखिए 7000 के नीचे जैसे ही उसमें मारा बुजू बियरिश मारा बुजू बना था 6500 क्या 6000 तक भी आया इसके लिए जब को जब भी भी आपको बियरिश मारा बुजू कैंडल बने आपको स्टॉक पे अलट रहना पड़ेगा जो मैं आपको हमेशा बताता हूं कर रहे हैं तो डेफिनेटल आप रॉफिट लेके निकल सकते हैं बट जेनरली उसमें भी रूल है कि थोड़ा नीचे आएगा और फिर से वह अपर चला जाएगा क्यूंकि उसमें बना था आपका बुलिश मारा बुजू कैंडल जो मैं आपको हमेशा बोलता हूं रेगुल बुलिश रिवर्सल कैंडल में क्या होता है आपको पता है बुलिश था बेऄरिष था आपको लगा बेरिश था एक सिंगल कैंडल की सब्सक्रक मार्कर आपको यह यह वहा बनाहीं चाल चला जया जाएगा आपका सोप लॉस भी हो currents रही है इसको लिए मैं आपको हमेशा ब फंड से या आपके बैंक के FD से अब बात करेंगे IOC के बारे में कमणी क्या करती है कौन सी काटेगरी में आती है यह सारा information जानने के लिए आप यह उपर दिये वे लिंक पे जरूर देखिए IOC मैंने लाश्ट टैम विडियो बनाया था आप बात करेंगे अमर राजा बैटरी कमनी क्या करती है कौन सी काटेगरी में आती है यह सारा information जाने के लिए आप यह उपर दिये वे लिंक पे जरूर देखिए अगर अमर राजा बैटरी का आपने उस टैम मेरा पहला वीडियो देखा रहे था तो भी आपको स्टॉक पे नुकसान नहीं हुआ रहे था मैंने पहले वीडियो में ही आपको यह लेवल जो आज 600 पे चल रहे न वो दिया था 500 का पहला सपोर्ट 550 दूर्शा सपोर्ट 600 बहुत इंपोर्टनेट लेवल है सपोर्ट एंड रेजिस्टन्स वन है पिछले महीने भी दिया था 650 का रेजिस्टन्स टू 700 का रेजिस्टन्स थी अमर राजा बैटरी आजके रेट पर उननीस फैट दो जाते ही से एक अच्छी बात है कि 200 डे यह में के ऊपर है बट सेंच सपोर्ट एंड रेजिस्टन्स फाइंड पर पहला सपोर्ट 550 पर दूश्टा सपोर्ट 600 सपोर्ट फी एंड रेजिस्टन्स वन 650 रेजिस्टन्स टू और 700 रेजिस्टन्स थी हाइस अगर आप इसका देखेंगे 619.70 है और अब भी जस इसी वीडियो में आपको बनाया अगर बनेगा तो भी उस पर थोड़ा सा करेक्शन तो आने ही वाला है 660 से अगर आप इसका देखेंगे 561 तक आ गया पर स्टॉक 100 रुपई यानि कि जिन लोगों ने 620-30 पर लिया रहेगा वो तो 600 के स्टॉप प्लोस पर न अगर आप कर रहे तो आपको एक्सपिरियंस ही सबसे इंपोर्टन है और कैंडल स्टिक का नॉलेज उससे भी इंपोर्टन है क्यूंकि एफ नो हो या इंट्रेडे हो आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब आपको कैंडल का 100 पर संट नॉलेज हो 100 क्या आप 50 पर संट भी कैंड मैं मतलब क्या बहुता हैं 10-15 कैंडल पढ़ो लेकिन उस पर एक्सपर्ट बनो कि आप वो चार्ट में अगर वैसे कैंडल देखो बुलिश देखरो तो बुलिश देखरो तो बेरिश देखरो तो बेरिश पाई करो तब भी आप 10-8 कमा सकते हो बात करेंगे ग्रिफाइट कंपनी क्या करती है कौन सी काटगरी में आती है यह सारा इंफोर्मेशन जानने के लिए आप यह उपर दियावा लिंक पर जरूर देखिए ग्रेफाइट इंडिया लाश्टाम वीडियो बनाए था नौज एंड दोज़ा तेश क्लोजिंग था 378 रुपीज सपोर्ट वन 300 सपोर्ट तो 350 सपोर्ट 3 400 रेजिस्टंस 1 400 रेजिस्टंस 2 450 रेजिस्टंस 3 500 ग्रेफाइट इंडिया आज के रेट पर उननीस फाब दोज सब्सक्राइट के निचे टच किया 318.35 के क्लोजिंग 52 वीक का 52 वीक लो है अभी 310 सम्थिंग जो किस पर इसका लोइस्ट है 250 पर पहला सपोर्ट आगया 300 का लेवल नहीं तूटना चाहिए ग्रेफाइट इंडिया अगर आप अभी इस टॉक को अपने वाच लीस में रख कीचे जैसे मैंने आपको वीप्रो के लिए भी सेम चीज़ बताई हुई है 400 के उपर ही बाई करना 400 तक आपका स्टॉप लोस रहना चाहिए क्योंकि अभी मार्केट में कुछ भी हो सकता है इंटरनाशनल मार्केट होगे IT मार्केट होगे है वीप्रो के लिए स्पेशली कह हुआ था मैंने कि भाई मार्केट में कुछ भी हो सकता है जब हम IT Sears के उपर बात करेंगे अभी आप देखे टेक महिंद्रा 1000 रुपे तक आया और अलमुष 1100 टच कर दिया दो दिन में ओके आपके लिए इंफोसिस ने भी वो चीज़ किया बट वीप्रो ने नहीं किया त उसने यहां से बुलिश रिवर्सल लिया तो अच्छा पैसा देगा और अगर इसमें जैसे मार्केट इंटरनेशनल मार्केट देखें यहां का IT मार्केट देखें थोड़ा डाउन है अगर करेक्शन आए तो उसमें भी करेक्शन आ सकता है तो you have to be alert मैं आपको हमेशा बोल से कम में माच जाना फिट से 400 के उपर आने से बाई काना यह चीज मैं रेगुलर वीडियो पर आपको बता रहा हूँ ग्रेफाइट इंडिया का अभीकार डेट अगर आप देखेंगे 19, 12, 23, 200 डे इमेके नीचे चल रहा है 318.35 जैसे मैं आपको बता है 350 पर पहला सपोर् रेजिस्टन्स टू 400 और रेजिस्टन्स टू 450 हैस अगर आप इसका देखेंगे 391.90 लोएस्ट आपको बता है 310.30 तो उमीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सब्स्राइब कीज़े जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर और रेजिस्टन्स देकर उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीज़े मेरी वीडियो को लाइक कीज़े सब्स्क्राइब कीज़े और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीज़े थैंक यू सो मच हैव नाइस टे